हाय फ्रेंड्स, आज मैं फ़ोन का कंपैरिजन करने वाला हूँ OnePlus Nord 4, जो कि आपको 31,999 का देखने को मिलेगा। इसका eight two fifty six G B variant versus comparison है OnePlus Nord 3, ये आपको 22,453 का देखने को मिलेगा eight one twenty G B variant. तो देखते हैं कि कितना अपग्रेड हुआ है Nord 3 से Nord 4 में। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Tech Room. सबसे पहले कुछ बेसिक चीज़ों को बताता हूँ। तो यहाँ पे जो दोनों ही फ़ोन लॉन्च किए गए हैं वन ईयर के डिफरेंस पे लॉन्च किए गए हैं एंड एंड्रॉइड 13 से एंड्रॉइड 14 हो गया है। बाकी कस्टम यूआई ऑक्सीजन ओएस ही है। सीपीयू आर्किटेक्चर को देखा जाए तो यहाँ पे दोनों ही जो प्रोसेसर आते हैं वो ऑक्टा कोर प्रोसेसर देखने को मिलेंगे। OnePlus Nord 4 में Snapdragon 7 plus Gen 3 देखने को मिलता है, जिसमें फर्स्ट परफॉर्मेंस को 2.8 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक कॉर्टेक्स X4 होगा। उसके बाद फोर और परफॉर्मेंस के कोर रहते हैं जो कि 2.6 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक कॉर्टेक्स A720 होते हैं and three battery efficiency core 1.9 gigahertz पे क्लॉक कॉर्टेक्स A520 देखने को मिलते हैं। एंड Dimensity 9000 आपको OnePlus Nord 3 में देखने को मिलेगा। इसमें फर्स्ट परफॉर्मेंस कोर 3.05 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक कॉर्टेक्स X2 देखने को मिलेगा। Three more performance core 2.85 gigahertz पे क्लॉक कॉर्टेक्स A710 होगा and four battery efficiency core 1.8 gigahertz पे क्लॉक कॉर्टेक्स A510 देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कॉर्टेक्स X4 जो कि 7 प्लस जेन 3 में आता है, ये ज़्यादा पावरफुल है कॉर्टेक्स X2 के कंपेयर में and Cortex A720 and A520 भी ज़्यादा बेटर है A710 and A510 से। Overall Snapdragon 7 plus Gen 3 में पांच परफॉर्मेंस के कोर आते हैं, वन, फोर एंड थ्री का क्लस्टर मिलेगा, जबकि डायमेंसिटी में वन, थ्री एंड फोर का क्लस्टर मिलेगा एंड टोटल चार परफॉर्मेंस के कोर हैं। सीपीयू फ्रीक्वेंसी को देखा जाए तो स्नैपड्रैगन यहाँ पे 2800 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक रहेगा एंड डायमेंसिटी 3050 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक रहेगा। तो डायमेंसिटी 250 मेगाहर्ट्ज़ से थोड़ा सा बेटर रहता है फ्रीक्वेंसी स्पीड में। एंड फैब्रिकेशन की बात की जाए तो आपको पता है कि जिसका जितना स्मॉल फैब्रिकेशन होता है वो प्रोसेसर उतना ही बेटर बैटरी एफिशिएंट प्रोसेसर होता है। तो जो Snapdragon 7 plus Gen 3 है एंड डायमेंसिटी 9000 है, दोनों ही जो प्रोसेसर आते हैं वो 4 नैनोमीटर TSMC support के साथ आते हैं। एंड यहाँ पे आप मेमोरी यूनिट को देखा जाए, दोनों में आपको L P D D R five X का रैम एट जी बी सपोर्ट मिलेगा। रैम फ्रीक्वेंसी 3200 मेगाहर्ट्ज़ की होगी। स्टोरेज टाइप UFS 3.1 का होगा, कैपेसिटी डिफरेंट है एंड एक्सटर्नल सपोर्ट नहीं मिलेगा। अब यहाँ पे जीपीयू यूनिट की बात की जाए तो जीपीयू में जो OnePlus Nord 4 है इसमें एड्रीनो 732 मिलता है, जिसका आर्किटेक्चर एड्रीनो 700 है। Nord 3 में जो Dimensity 9000 के साथ आता है उसमें माली G710 MP10 मिलता है, जिसका आर्किटेक्चर वॉल जनरेशन 3 है। तो यहाँ पे जो एड्रीनो 732G है ये काफ़ी पावरफुल जीपीयू है। अभी समझाने के लिए आगे मैं आपको थ्री डी बेंचमार्क एंड बाकी antutu बेंचमार्क भी बताऊंगा, तो आप उससे एक आइडिया लगा सकते हैं। एंड रियल गेम में कितना एफपीएस सपोर्ट है ये भी बताऊंगा। जीपीयू फ्रीक्वेंसी को देखा जाए तो यहाँ पे Nord 4 जो है 950 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक मिलेगा इसके जीपीयू, एंड जो Nord 3 का जीपीयू है वो 850 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक देखने को मिलेगा।
फ्लोटिंग पॉइंट नंबर को देखा जाए तो floating point number Nord 4 का आता है 2918 एंड Nord 3 का आता है 1632, मतलब परफॉर्मेंस डिफरेंस काफ़ी हाई रहता है। अब गेमिंग को देखा जाए तो गेमिंग में सबसे पहले फ्री फायर मैक्स को देखते हैं। तो यहाँ पे ये सबसे बेसिक गेम है। Seven plus gen three maximum sixty F P S के साथ मैक्स हाई तक जा सकता है एंड सिमिलरली Dimensity 9000 भी maximum sixty F P S and graphics में मैक्स हाई तक जा सकता है। वहीं पे अब बात की जाए बीजीएमआई की, तो यहाँ पे सेवन प्लस जेन थ्री में आपको मैक्सिमम 90 एफ पी एस का सपोर्ट देखने को मिलेगा एंड ग्राफिक्स सपोर्ट में अल्ट्रा एच डी आर के साथ अल्ट्रा का सपोर्ट देखने को मिलेगा। Dimensity 9000 जो कि OnePlus Nord 3 में आता है, इसमें भी आपको 90 एफ पी एस का सपोर्ट देखने को मिलेगा, मैक्सिमम ग्राफिक्स अल्ट्रा एच डी आर के साथ अल्ट्रा का देखने को मिलेगा। एंड अब कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल को देखते हैं तो कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल में सेवन प्लस जेन थ्री का सपोर्ट रहेगा 90 एफ पी एस, मतलब अगर आप लो पे प्ले कर रहे हैं तो अल्ट्रा तक जा सकते हैं सिर्फ मल्टीप्लेयर मोड में। एंड बाकी मैक्सिमम ग्राफिक्स वेरी हाई के साथ मैक्स का सपोर्ट मिलेगा। Dimensity 9000 भी ऐसे ही सिमिलर सपोर्ट देता है, 90 फ्रेम रेट का मैक्सिमम सपोर्ट मिलता है, मतलब लो के साथ अल्ट्रा तक जा सकते हैं मल्टीप्लेयर मोड ओनली में। एंड मैक्सिमम ग्राफिक्स जो है वेरी हाई के साथ मैक्स का सपोर्ट मिलता है। बेंचमार्क स्कोर बताता हूं तो geek benchmark single core performance test पे Snapdragon 7 plus gen 3 का टोटल स्कोर 1913 रहेगा एंड 9000 का स्कोर 1585 रहेगा। इसमें कॉर्टेक्स X4 आता है जबकि 9000 में कॉर्टेक्स X2 का यूज मिलेगा। एंड मल्टी कोर परफॉर्मेंस की बात की जाए तो 7 प्लस जेन 3 5098 का स्कोर करेगा एंड 9000 4164 का स्कोर करेगा। तो 7 प्लस जेन 3 में ओवरऑल सारे कॉर्टेक्स बेटर हैं, X4, Cortex A720, Cortex A520 मिलता है इसमें। antutu बेंचमार्क नंबर को देखा जाए तो antutu बेंचमार्क के हिसाब से 7 प्लस जेन 3 जो कि OnePlus Nord 4 में आता है उसका टोटल स्कोर आएगा fourteen lakh four thousand five hundred, जिसमें इसका जीपीयू स्कोर रहेगा फोर लाख एटी फोर थाउजेंड। वहीं पे जो Dimensity 9000 है इसका टोटल स्कोर ten lakh eighty one thousand आ जाएगा, जिसमें इसका जीपीयू स्कोर 3 लाख तक रहता है। मतलब जीपीयू का डिफरेंस भी आप देख सकते हैं कि एड्रेनो 732 ज़्यादा बेटर है। थ्री डी बेंचमार्क स्कोर को देखा जाए जो कि बेसिकली जीपीयू टेस्ट ही होता है, तो Nord 4 का जो जीपीयू है वो 10,511 स्कोर करेगा एंड Nord 3 का जीपीयू 7,912 का स्कोर करेगा। डिस्प्ले बताता हूँ तो यहाँ पे डिस्प्ले दोनों का सिमिलर रहता है। यहाँ पे सुपर एमोलेड स्क्रीन मिलती है Nord 3 में, एमोलेड का Nord 4 में मिलता है। स्क्रीन साइज दोनों की सिमिलर है, 17.12 सेंटीमीटर की, रेजोल्यूशन भी सिमिलर है, एस्पेक्ट रेशियो भी सिमिलर है, pixel density and refresh rate भी सिमिलर है। डिजाइन की बात की जाए तो डिजाइन में भी दोनों स्मार्टफोन में ज्यादा चेंजेस नहीं किए गए हैं। यहाँ पे आपको जो Nord 3 वो थोड़ा हल्का देखने को मिलेगा, ये गोरिल्ला ग्लास के साथ है, जबकि Nord 4 जो है थोड़ा भारी 199 ग्राम एंड ये मेटल बैक का देखने को मिलेगा। तो मेटल फिनिश की वजह से यहाँ पे थोड़ा वेट बढ़ता है एंड बैटरी कैपेसिटी भी थोड़ी सी इंक्रीज कर दी गई है। कैमरा डिपार्टमेंट की बात की जाए तो Nord 3 में ट्रिपल कैमरा सेटअप आता है, इसमें एक मैक्रो भी ऐड किया गया था, जबकि Nord 4 में ये हटा के फिफ्टी प्लस एट का सपोर्ट दिया गया है। दोनों ही प्रोसेसर OIS सपोर्ट करते हैं and four K at the rate thirty F P S का सपोर्ट भी मिलेगा।
फ्रंट कैमरा सेटअप को देखा जाए तो यहाँ पे दोनों में सिंगल कैमरा सेटअप 16 मेगापिक्सल का आता है and full H D at the rate thirty F S पे सपोर्ट भी मिलेगा। बैटरी कैपेसिटी को देखा जाए तो Nord 3 से Nord 4 में 500 मेगाहर्ट्ज़ का इंप्रूवमेंट किया गया है एंड चार्जिंग कैपेसिटी में Nord 3 से Nord 4 में 20 वॉट का इंप्रूवमेंट किया गया है। दोनों ही फोन जो है type C and non removable battery के साथ आते हैं। कुछ बेसिक कनेक्टिविटी पार्ट को देखा जाए तो मैं बैंड को यहाँ डिस्कस नहीं कर रहा हूँ कि कितने 5G band है और क्या है। यहाँ पे दोनों ही प्रोसेसर 5G support करते हैं। 4G support में Nord 4 में LTE category 18 मिलेगा, Nord 3 में LTE category 24 मिलता है, ब्लूटूथ 5.4 Nord 4 में रहेगा, मतलब थोड़ा इंप्रूवमेंट किया गया है। वाईफाई टेक्नोलॉजी दोनों में मैक्सिमम वाईफाई 6E की रहती है। थोड़े बहुत स्पेशल फीचर्स की बात की जाए, मतलब फिंगरप्रिंट सेंसर जो ऑप्टिकल मिलेगा ऑन स्क्रीन मिलेगा, ऑडियो जैक का जो 3.5 वाला है वो नहीं मिलता है, जायरोस्कोप मिलेगा, मतलब गेमिंग में आपको खेलने में काफ़ी मदद हो जाएगी, आईआर ब्लास्टर नहीं मिलता है, एनएफसी का सपोर्ट मिलता है। तो ओवरऑल अगर कंक्लूड किया जाए तो यहाँ पे Nord 3 से Nord 4 में इंप्रूवमेंट किया गया है। हार्डवेयर डिजाइन में ज़्यादा कुछ इंप्रूवमेंट नहीं हुआ है, हाँ ग्लास से मेटल आ गया है, लुक काफ़ी अच्छा हो गया है। एक एक्स्ट्रा बटन भी ऐड कर दी गई है Nord 4 में, बैटरी कैपेसिटी बढ़ा दी गई थोड़ी सी एंड मेटल होने की वजह से थोड़ा वेट बढ़ गया है। बट अगर आप एक्चुअल ओएस परफॉर्मेंस एंड बाकी ये सब चीज़ें देखेंगे तो परफॉर्मेंस के लिए जो सेवन प्लस जेन थ्री है ये Dimensity 9000 से काफ़ी अच्छा अपग्रेड रहेगा। इसका जीपीयू भी काफ़ी बेटर है। वहीं पे जो ओएस है उसमें आपको एंड्रॉइड 14 मिलता है। तो Nord 4 जो है Nord 3 के कंपेरिजन में एक अच्छा फ़ोन है, एक अच्छा अपग्रेड भी रहेगा। वैसे इस वीडियो के बाद मैं किस फ़ोन के साथ कंपेयर करूं, इस कमेंट जरूर कीजिएगा और ये वीडियो आपको कैसी लगी ये भी जरूर बताइएगा ताकि और फ्यूचर में इंप्रूवमेंट किया जा सके। बाकी अगर आपको Nord 3 और Nord 4 बाई करना हुआ तो मैंने डिस्क्रिप्शन में Amazon Affiliate link दी है, आप उस लिंक से बाई करेंगे तो उससे मेरी हेल्प होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching.